तो हेलो दोस्तो क्या हाल चाल है अमीद करता हूँ आप सब बढ़िया होंगे दोस्तो हाजी रोच का हुई एक और ने वीडियो के साथ तो फाइनली गाइस वो नियूज आ चुकी है जिसका आप सब को बेसबरी से वेट था और मुझे भी बहुत ही बेसबरी से वेट था या आरलीज डेट निकल कर आ रही है उसकी बात करेंगे तो अगर आप लोगों को भी जानना है तो बनेता ही वीडियो के साथ वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर देना चैनल पर नया आयते तो सब्सक्राइब जरूर कर देना आसी ही और वीडियो के लिए तो वीडियो शुरू कार लेते हैं बिना किसी देरी के तो जब से ही डंकी का ड्रोब वान यानि के टीजर वान रिलीज किया गया है तब से ही इस मूवी की हाइप बहुत सदा बन चुकी है क्योंकि ये बिल्कु यूनीक कॉंटेंट लाग रह ही है और इस मूवी के टीजर जब आया था तो टीजर पर पहरे 24 गेंटे से 40 मिलियन से भी जादा व्यूज आ चुके थे जो कि एक टीजर के लिए देखा जाए बहुत ही बड़ी बात है अगर कोई ट्रेलर हो तो बंदा कहता भी है हाँ इतनी हाइप है टीजर पर रमलीज हानका स्टार्डम बहुत बड़ा है जिसकी वज़ा से इतने ज़्यादा व्यूज आगे वाइज आप बात कार लेते हैं मूवी की अर्लीज डेट की तो पहले बहुत साथा कन्फ्यूजन थी क्योंकि जब हम लोग जागर गोगल पर या आयम टीबी पर जाकर देखते थे जो इसकी जो ओफिशल अर्लीज डेट थी वो थी 21 दिसंबर और हम सब को यही लग रहा था कि यह 21 दिसंबर को आने वाली है लेकिन आज ही मेकर्थ ने और शारुका ने खुद भी अपने ट्वेटर और इंस्टाग्राम पर शेयर किया है यह पोस्टर बताया है कि मूवी जो है डंकी वो आने वाली है क्रिस्मिस पर यह तो हम सब कोई पता है कि क्रिस्मिस पर आने वाली है लेकिन उसमें भी अवीतागर ब्लेस डेट नहीं बताई गई यह कंफर्मिशन जरूर कार दी गई है कि आप लोगों को मूवी क्रिस्मिस पर ही देखने को मिलने वाली है यानि के 20 से 25 दिसंबर के बीच में ही आप लोगों को देखने को मिलने वाली है अब ये नहीं बताया गया है कि वो 21 को देखने को मिलेगी या सलार के साथ 22 को देखने को मिलेगी या 23 को या 24 को लेकिन इतना बताया गया है कि क्रिस्मिस पर देखने को मिलने वाली है ये उन ल पूस्तर देखने को मिल जाए और आपको कनफरमर लेस्ट भी देखने को मिल जाए अभी तक हम ये ही मान सकते हैं कि 21 दिसंबर कोई ये मुवी आने वारी है बाकि आपको इसकी कितनी वेट है मुझे कमेंट में जरूर बताना वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर जर कर लेना तो वाइस फिर मिलते हैं किसी और नए वीडियो के साथ